मजेदार कहानी। प्रतिध्वनि। आपकी आखिरी गलती आपकी सबसे अच्छी शिक्षक है। राल्फ नाडर।
दादाजी, मैं छक्का मारूँगा।
अंबुज ने क्रिकेट बैट लहराते हुए मुझसे कहा। वह एक हाथ में गेंद लिए था। बोला,
प्लीज़ बॉलिंग करो ना दादाजी।
अरे अरे, इस कमरे में छक्का? नहीं नहीं, यहाँ थोड़े ही छक्का मारा जाता है। कमरे में कहीं क्रिकेट खेलते हैं क्या? यहाँ टीवी है, फ्रिज है, कूलर भी रखा है। छक्के से यह सामान टूट जाएगा। मैंने उसे समझाते हुए कहा।
तो फिर आँगन में खेलें, वहाँ भी तो छक्का मार सकते हैं ना?
वहाँ भी नहीं।
क्यों दादाजी, वहाँ तो टीवी नहीं रखा।
उसने बड़ी उत्सुकता से मेरी ओर देखा। वहाँ पर कार रखी है, तुम्हारे पापा की बाइक रखी है और मेरा स्कूटर रखा है। गाड़ियाँ खराब हो जाएँगी और उनके दर्पण टूट जाएँगे। मैंने उसे समझाने की कोशिश की।
यह दर्पण क्या है दादाजी?
उसने ऐसे पूछा जैसे मैंने किसी जंगली खूंखार जानवर का नाम ले दिया हो। अरे भाई, मिरर है ना, कार में भी लगे हैं और बाइक में भी, मैंने कहा।
तो ऐसा बोलो ना, आप तो क्या दर्पण वर्पण जाने किस भाषा में बात करते हैं, क्या आपको हिंदी नहीं आती?
मैं उसकी बातों का रस ले रहा था। बेटा, मेरी हिंदी जरा ठीक नहीं है ना।
ठीक है, तो मैं मैदान में जाकर खेलता हूँ, वहीं चौके और छक्के मारूँगा।
वह बाहर भागने लगा। बेटे, मैदान में तो बड़े बच्चे खेलते हैं, तुम अभी बहुत छोटे हो। मैंने उसे पकड़ा और घर के भीतर ले आया। वह उदास होकर वहीं बैठ गया। उसके बाद मैं नहाने के लिए बाथरूम में चला गया। थोड़ी ही देर में जैसे ही बाहर आया तो मैंने देखा कि अंबुज टीवी के सामने टूटा हुआ फ्लावर पॉट लेकर सहमा सा बैठा है और एक हाथ से टूटे हुए टुकड़े बटोरने का प्रयास कर रहा है। मुझे देखते ही बोला,
दादाजी, यह देखिए।
ये क्या किया तुमने? मैं समझा शायद उसने कमरे में ही धोनी बनने का प्रयास कर लिया है और टीवी का राम नाम सत्य कर दिया है। किंतु टीवी को सलामत देखकर मैंने चैन की सांस ली। क्या हुआ? क्या तोड़ा? मैंने थोड़ा ज़ोर से पूछा तो वह सिसकने लगा और हाथ में पकड़े टूटे फ्लावर पॉट की ओर इशारा करने लगा। जब मेरी नज़र सामने टीवी के ऊपर की खाली जगह पर पड़ी तो मैं समझ गया कि भाई साहब ने फ्लावर पॉट को शमशान भेजने की तैयारी कर दी है।
क्या आपने यहाँ छक्का मार दिया? मैंने जरा ज़ोर से पूछा तो वह सिसकने लगा।
पर दादाजी, गेंद टीवी में नहीं लगी है, फ्लावर पॉट ही टूटा है।
कहकर उस पॉट को टेप लगाकर जोड़ने का प्रयास करने लगा। उसके हाथ में कैंची और टेप का रोल था। मैंने कहा था ना कि यहाँ क्रिकेट मत खेलो, पर आप नहीं माने। पॉट टूट गया ना। मैंने उसे धीरे से डांटा।
दादाजी, मम्मी को मत बताना और दादी जी को भी नहीं बोलना।
वह धीरे से बोला, क्यों नहीं बोलना? जब आपने मेरा कहना नहीं माना तो मैं क्यों?
प्लीज़ दादाजी, मुझे डांट पड़ेगी ना।
मेरी बात पूर्ण होने से पहले ही वह बोल पड़ा, ठीक है, नहीं बोलूँगा, पर वादा करो कि आगे से कमरों के भीतर क्रिकेट नहीं खेलोगे। मैंने उसे समझाते हुए कहा।
वादा दादाजी, अब कभी कमरे में छक्का नहीं मारूँगा।
बड़े आत्मविश्वास से वह बोला, शाम को जब लोगों ने फ्लावर पॉट टूटा देखा तो प्रश्नों की झड़ी लग गई, किसने तोड़ा, कैसे टूटा, आदि। मैंने फ्लावर पॉट टूटने की सच कहानी सबको बतला दी और यह भी हिदायत दे दी कि अंबुज को कोई न डांटे और न ही उसे यह बताएँ कि सबको सच मालूम है। दादी जी ने हंसकर पूछा, अंबुज, पॉट कैसे टूटा? तो वह हंसकर बोला,
दादी, टीवी थोड़ा सा हिल गया था, इससे उस पर रखा पॉट गिर गया और टूट गया।
उसने सबको यही जवाब दिया मतलब सबसे वह झूठ बोले जा रहा था। जब उसको किसी ने नहीं डांटा तो उसका डर जाता रहा और वह सामान्य होकर खेलने लगा। दूसरे दिन जब वापस आकर मैंने उसे बताया कि छक्का लगने से पॉट टूटने वाली बात मैंने सबको बता दी है तो वह आश्चर्य से देखने लगा।
मुझे तो किसी ने नहीं डांटा, पर आपने सबको क्यों बताया?
इसलिए बताया कि हमें झूठ नहीं बोलना चाहिए। झूठ बोलना अच्छी बात नहीं होती है।
पर आपने तो वादा किया था कि किसी को नहीं बताएँगे।
वह हंसकर बोला, उस समय आप डरे हुए थे, इसलिए वादा कर दिया था। हमेशा सच बोलना चाहिए। यदि गलती हो जाए तो उसे स्वीकार कर लेना चाहिए और आगे से गलती न हो ऐसा प्रण करना चाहिए।
ठीक है दादाजी, मैं वादा करता हूँ कि आगे से कभी झूठ नहीं बोलूँगा, बड़ों का कहना मानूँगा और कमरे में छक्का भी नहीं मारूँगा। बस।
इतना कहकर वह छक्का मारने बाहर चला गया। जीवन मूल्य, हमें बड़ों की बात माननी चाहिए और झूठ नहीं बोलना चाहिए। जीवन कौशल।
अगले सप्ताह तुम्हारा क्रिकेट मैच है ना? हाँ, इसलिए प्रतिदिन अभ्यास कर रहा हूँ।
अरे, तुम तो बहुत अच्छा खेलते हो, तुम्हें अभ्यास की क्या ज़रूरत है? अगर मैं अभ्यास नहीं करूँगा तो मैच कैसे जीतूँगा? अभ्यास और मेहनत के बिना तो मैच जीतना संभव नहीं है।
बातों बातों में हमने सीखा कि जीतने के लिए अभ्यास और कड़ी मेहनत की आवश्यकता होती है।